ब्रह्म पुत्र बेसिन यह बेसिन परवती नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी से निर्मित है। इस बेसिन की प्रमुख नदी ब्रह्म पुत्र है जो तिबबत में मांसरोवर जील के निकट एक हिमनद से निकलती है। यह नदी तिबबत में सांगपो और असम में दिहां के नाम से जानी जाती है। तिस्ता स्वन शिरी, मरेली, मनास, लोहित, आदी, ब्रह्म पुत्र की सहायक नदियां है। इस शेत्र में वर्षा अधिक होने के कारण निचले शेत्र में इसका पाट चोड़ा है। तटवर्त इस शेत्र में ही उपजाओ मिट्टी का जमाओ मिलता है। यह नदी बांगला देश में गंगा नदी में मिलने के पूर्व कई शाखाओं में बटकर गंगा के साथ डेल्टा का निर्माड करती है। इसके द्वारा निर्मित मैदान में जूट, धान, आदी की क्रिशी की ज जाती है। गुवाहाटी, दिब्रूगड इसी नदी के तट पर स्थित है। नर्मदा एवं तापती बेसिन, इस बेसिन का निर्माड एक पतली पट्टी के रूप में इन नदियों द्वारा किया गया है। यह दोनों नदियां एक दूसरे के समानांतर पश्चिम दिशा म सक्री भ्रंस घाटी, दरार घाटी से होकर बहती है। यह दोनों नदियां अरब सागर के खंभात की खाडी में गिरती है। जबलपुर के समीब भेडा घाट नामक इस्थान पर नर्मदा संगमर्मर की चट्टानों से होकर बहती है। जहां धुआधार जलप्रपात बनात इसके पूर्व अमर कंटक में कपिल धारा एवं दूद धारा नामक प्रपात भी नर्मदा नदी बनाती है। गोदावरी नदी बेसिन इस बेसिन का निर्माण गोदावरी व उसकी सहायक नदियां वेन गंगा, मंजरा और पेन गंगा आदी द्वारा हुआ है। यह बेसि गाट की ओर आंधप्रदेश के पोला वरम के पास यह कंद्रा में होकर बहती है। इसके पश्चात नदी की चोडाई बढ़ जाती है। इस नदी द्वारा बाड की मिट्टी का जमाव निचले शेत्रों में किया जाता है। काली मिट्टी के इस शेत्र में कपास्व अन्य व्यापारिक फसलें अधिक उत्पादित की जाती है। कृष्णा नदी बेसिन यह नदी महरास्टर के पश्चिमी घाट में महा बलेश्वर के निकट से निकल कर महरास्टर करनाटक वो आंधर प्रदेश में बहते हुए 1400 किलोमीटर की दूरी तैकर बंगाल की खाडी में गिर्ती है। इसकी प्रमुक सहायक नदियां तुंग भद्रा, कोयना, मेरला, पंच गंगा, घाट प्रभा, माल प्रभा तथा भीमा है। इसके जल का उप्योग सिचाई एवं जल विद्युत उत्पादन के लिए किया जाता है। कावेरी नदी बेसिन इस नदी का उद्गम करनाटक राज्य में कुर्ग नामक स्थान से हुआ है। इसकी प्रमुक सहायक नदियां अमरावती, भवानी, हेमवती, शिक्सा, नोईल वो काबिनी आदी हैं। इस नदी पर कई बहुत देशिय परियोजनाओं का निर्माड कि दिया गया है, जो किसी शेत्र के साथ साथ उद्गों के विकास में भी सहायक है। महानदी बेसिन इस बेसिन में महानदी और उसकी सहायक नदियां जैसे शिवनात, हस्तो, माण, आदी प्रवाहित होती हैं। प्राचीन काल में महानदी को चित्रोत पला, महाननदा, निलोत पला के नामों से भी जाना जाता था। यह नदी चटिस गड़ की जीवन दाइनी कहलाती है। चटिस गड़ के मैदान का निर्माण महानदीव उसकी सहायक नदियों के द्वारा हुआ है। इस उपजाओ मैदान में धान की फसल का उत्पादन प्रमुकता से किया जाता है। इसी कारण चटिस गड़ को धान का कटोरा भी कहते हैं। यह नदी चटिस गड़ में प्रवाहित होती हुई ओडिशा राजी में प्रवेशकर बंगाल की खाड़ी में गिरने के पूर्व डेल्टा का निर्माण करती है। चटिस गड़ में इस नदी पर रविशंकर सागर परियोजना गंगरेल बांध मोगरा वो सिकासार नामक बहु उद्देशिय परियोजनाय निर्मित है। चटिस गड़व ओडिशा राजी की सीमा पर इस नदी में हीरा कुंड बांध बनाया गया है। जो भारत का सबसे लंबा बांध है। इन परियोजनाओं से सिचाई, जल विद्युत उत्पादन, मत्से पालन, आधी का विकास किया जा रहा है। इस नदी की अविस्थिती के कारण चटिस गड़ के अधिकान शुद्योगों का विकास इसके तट पर हो रहा है।